हेलो दोस्तों, Tech Central में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों फाइनली OnePlus 8 में oxygen OS 11 stable update आ चुका है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अपडेट 2983 MB यानी ये अप्रॉक्स 3 GB का अपडेट है। इसमें चेंजेस की बात करूँ तो सब दिया गया है। सिस्टम में आपको न्यू यूज़र इंटरफेस और new weather app and third party app को ऑप्टिमाइज़ कर दिया गया है। गेम स्पेस में आपको gaming tools and quick reply feature and miss touch prevention features देखने को मिल जाएगा। ambient display में आपको always-on display का सपोर्ट आ गया है finally and different clock style देखने को मिल जाएंगे। dark mode में आपको एक शॉर्टकट की भी देखने को मिल जाएगी नोटिफिकेशंस टॉगल बार में and dark mode automatically turn on feature आ गया है इसमें। Zen Mode की बात करूँ तो Zen Mode में आपको 5 themes देखने को मिल जाएगी और इसमें इनवाइट फीचर भी ऐड कर दिया है Zen Mode में। गैलरी भी आपको काफ़ी चेंजेस में देखने को मिल जाएगा और इसमें काफ़ी इसकी अच्छी लोडिंग स्पीड वगैरह इम्प्रूव कर दी गई है। तो अब इसको डाउनलोड करके इंस्टॉल करते हैं। मैं इसको डाउनलोड करके इंस्टॉल करके डायरेक्टली आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए पूरा यूज़र इंटरफेस चेंज हो गया है और काफ़ी हद तक ये सैमसंग यूज़र इंटरफेस के जैसा वन हैंड मोड फीचर देखने को मिल जाता है। मैं सेटिंग्स में जाके दिखाता हूँ आपको। ये देखिए Android 11 stable update देखने को मिल जाता है। इसमें भी आपको 11 डॉट्स वाला सर्कल है, उसमें आप टैप करेंगे करते रहेंगे तो वहाँ 11 लिखा आ जाएगा। सिस्टम यूज़र इंटरफेस पूरा चेंज कर दिया गया है। नोटिफिकेशन बार्स की बात करूँ तो काफ़ी इसमें चेंजेस किया गया है, फंट वगैरह और इसमें नोटिफिकेशन टॉगल्स में भी चेंजेस देखने को मिल जाता है। फ़ोन ऐप में आप देख सकते हैं काफ़ी चेंजेस कर दिया गया है, मैसेजेस ऐप में भी, और सब जगह आपको वन हैंडेड यूज़र इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, जो कि आप सैमसंग यूज़र UI के जैसा बना दिया गया है। लेफ़्ट स्वाइप में आपको गूगल शेल्फ देखने को मिल जाएगा। अगर मैं होम सेटिंग्स की बात करूँ तो इसमें होम स्क्रीन लेआउट में चेंजेस देखने को मिल जाते हैं। गैलरी की बात करूँ तो गैलरी की पूरी डिज़ाइन चेंज कर दी गई है। ऊपर से इसको 3 पार्ट्स में डिवाइड कर दिया गया है, first photos, collections and explore, और काफ़ी स्पीड हो गई है पहले से। फाइल मैनेजर में ज़्यादा चेंजेस देखने को नहीं मिलते हैं। और नोटिफिकेशन बार्स में आपको कन्वर्सेशंस का अलग से टैब दिया गया है, जो कि मेरे को बहुत अच्छा लगा। सेटिंग्स की बात करूँ तो इसमें काफ़ी चेंज देखने को मिल जाता है।
ambient display में आपको always-on display का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जो कि मैं इसी फीचर का वेट कर रहा था OnePlus में काफ़ी दिनों से, जो कि फाइनली आ गया है। एडवांस में आपको अलग अलग ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे, रिफ्रेश रेट वगैरह। कस्टमाइजेशंस में आपको डिफरेंट क्लॉक स्टाइल देखने को मिल जाएगा। इसमें बहुत सारी स्टाइल्स है, हालांकि मेरी फेवरेट है इनसाइट वाली, जो कि इसमें आपको फ़ोन यूसेज के बारे में अपडेट देती रहेगी। डिफरेंट फिंगर एनिमेशंस भी देखने को मिल जाएंगे, हालांकि मेरा फेवरेट है एनर्जी वाला। फॉन्ट में आपको 2 फॉन्ट्स ही देखने को मिल जाते हैं, हालांकि इसमें और ऐड करना चाहिए था OnePlus को, कोई नहीं, नेक्स्ट अपडेट में उनको ऐड करना चाहिए डिफरेंट फॉन्ट्स। यूटिलिटीज़ में आपको वर्क लाइफ बैलेंस देखने को मिल जाएगा, जिसमें आप करके नोटिफिकेशंस को प्रायोरिटाइज कर सकते हैं। और एक बात, इसमें आपको क्विक नोटिफिकेशन टॉगल देखने को मिल जाएगा, dark mode, जो कि काफ़ी अच्छा लगा मेरे को। तो ये है oxygen OS 11 stable update. ये क्विक लुक है स्टेबल अपडेट का। हालांकि मैंने पहले एक वीडियो बनाया है जिसमें आपको oxygen OS 11 के पूरे फीचर, oxygen OS 11 के पूरे फीचर डिटेल में एक्सप्लेन किया है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है, आप वहां जाके देख सकते हैं फुल फीचर। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।